परिचय।
आदित्य, क्या तुम व्यस्त हो?
हाँ मम्मी।
मैं चाहती हूँ कि तुम किराने वाले के पास जाओ और उससे 25 किलो गेहूँ का आटा देने को कहो।
मैं वो कर दूँगा मम्मी, लेकिन मुझे उसे कितने पैसे देने होंगे?
एक किलो आटे की कीमत 25 रुपए है, इसलिए किराने वाले को 25 किलोग्राम के 625 रुपए देने हैं।
वाह मम्मी, ये बहुत तेज गणना थी।
धन्यवाद आदित्य, सात सौ रुपए लेकर जाओ और जो पैसे बचे वो वापस ले आना।
किराने वाला पिछहत्तर रुपए वापस करेगा ना मम्मी?
अच्छी गणना थी आदित्य।
बच्चों, इस पाठ में आप धन के बारे में जानेंगे। आओ सीखें। एक वस्तु के मूल्य से कई वस्तुओं के मूल्य की गणना करना। कई वस्तुओं के मूल्य से एक वस्तु के मूल्य की गणना करना। कुछ वस्तुओं के मूल्य से कई वस्तुओं का मूल्य निकालना। धन या पैसा। अनुषा दो पोशाक खरीदती है। प्रत्येक की कीमत 650 रुपए है। वो दुकानदार को कितने रुपए चुकाती है? एक पोशाक की कीमत 650 रुपए है। दो पोशाकों की कीमत 650 गुणा दो यानी 1350 रुपए होगी। अनुषा दुकानदार को 1350 रुपए चुकाती है। आइए एक और उदाहरण को देखते हैं। छोटू एक रेलवे स्टेशन पर एक कुली के रूप में काम करता है। वो कोई छुट्टी नहीं लेता है और तीस दिनों में नौ हज़ार रुपए कमाता है। वो एक दिन में कितने रुपए कमाता है? तीस दिनों में छोटू की कमाई नौ हज़ार रुपए है। एक दिन में छोटू की कमाई नौ हज़ार भाग तीस यानी तीन सौ रुपए होगी। छोटू एक दिन में तीन सौ रुपए कमाता है। धन या पैसों का उपयोग करना। पैसों का उपयोग खरीदने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग व्यक्ति को उसके काम के लिए मजदूरी और वेतन देने के लिए भी किया जाता है। पैसों के बेहतर इस्तेमाल और समझ के लिए आइए गणना करना सीखते हैं। कई वस्तुओं का मूल्य। एक वस्तु का मूल्य।
कई वस्तुओं का मूल्य। रामू एक माली है। लोग उसे नौकरी पर रखते हैं और उसे एक दिन का मेहनताना 210 रुपए देते हैं। साल 2011 में उसने 312 दिन काम किया। उसने 2011 में कितना रुपया कमाया? प्रतिदिन रामू की कमाई बराबर 210 रुपए। रामू के काम करने के दिनों की संख्या 312। साल 2011 रामू के द्वारा कमाई गई कुल राशि बराबर 210 गुणे 312। आइए हम गुणन को चार चरणों में विभाजित करते हैं। सबसे पहले हम 200 और 300 का गुणा करते हैं, फिर 10 और 300 का गुणा करते हैं, फिर 200 और 12 का गुणा करते हैं, फिर 10 और 12 का गुणा करते हैं। अब हम गुणनफल को जोड़ते हैं और पैंसठ हज़ार पाँच सौ बीस रुपए प्राप्त करते हैं। अतः साल 2011 में रामू ने पैंसठ हज़ार पाँच सौ बीस रुपए कमाए। राधा एक डॉक्टर है, वो एक परामर्श के लिए 625 रुपए फ़ीस लेती है। एक दिन में वो 12 मरीजों से मिलती है। यदि वो एक विशेष महीने में 23 दिन काम करती है तो वो कितने रुपए कमाती है? एक परामर्श के लिए राधा की फ़ीस 625 रुपए। एक दिन में मरीजों की संख्या 12। तेईस दिनों में मरीजों की संख्या तेईस गुणे बारह बराबर दो सौ छिहत्तर। महीने में राधा की कुल कमाई 625 गुणे दो सौ छिहत्तर। आइए गुणनफल की एक और तकनीक सीखते हैं। सबसे पहले हम 625 का 6 से गुणा करते हैं, फिर हम 625 का 70 से गुणा करते हैं। अंत में हम 625 का 200 से गुणा करते हैं। हम तीनों गुणनफलों को जोड़ते हैं और एक लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ प्राप्त करते हैं। अतः राधा एक लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपए कमाती है। एक वस्तु की कीमत। विवान तीस किलोग्राम आम खरीदता है और पंद्रह सौ रुपए में बेचता है। एक किलो आम की कीमत क्या है? तीस किलोग्राम आम की कीमत पंद्रह सौ रुपए। एक किलोग्राम आम की कीमत पंद्रह सौ भाग तीस यानी पचास रुपए। एक किलोग्राम आम की कीमत पचास रुपए है। आइए हम अपने विभाजन को प्रमाणित करते हैं। अभी हमने निकाला कि एक किलोग्राम आम की कीमत पचास रुपए है तो तीस किलोग्राम आम की कीमत होगी पचास गुणा तीस यानी पंद्रह सौ रुपए।
प्रश्नानुसार विवान 30 किलोग्राम आम पर पंद्रह सौ रुपए खर्च करता है। इस तरह ये सिद्ध होता है कि हमारा विभाजन सही था। सुजाता के बेटे की शादी हो रही है। उसका घर मेहमानों से भरा हुआ है। वो मेहमानों के लिए खीर तैयार करने के लिए 32 लीटर दूध खरीदती है। यदि वो दूध वाले को 1120 रुपए का भुगतान करती है तो एक लीटर दूध की कीमत क्या है? 32 लीटर दूध की कीमत 1120 रुपए। एक लीटर दूध की कीमत 1120 भाग 32। आइए हम 1120 को 32 से विभाजित करना जानें। दिखाए अनुसार दो संख्याएँ लिखें। 1120 के अंकों पर गौर करें। पहला अंक एक बत्तीस से बहुत छोटा है। एक साथ पहले दो अंक यानी 11 भी 32 से बहुत छोटे हैं। अब एक साथ पहले तीन अंकों यानी 112 पर गौर करते हैं। 112 32 से काफ़ी बड़ा है, इसलिए दाईं तरफ़ तीन लिखें और 112 के नीचे छियानवे लिखें। घटाव करें और घटाव 16 को नीचे लिखें। नीचे शून्य लगाएँ। नई संख्या 160 बनती है। ये 32 से पाँच बार में पूर्णतया विभक्त हो जाती है। पाँच को तीन की दाईं ओर लिखें और 160 को 160 के नीचे लिखें। अब घटाएँ। चूँकि घटाव शून्य है, अतः विभाजन प्रक्रिया की समाप्ति को दर्शाने के लिए क्रॉस यानी कांटे का चिन्ह लगाएँ। इस तरह एक लीटर दूध की कीमत पैंतीस रुपए है। धन या रुपए पर विविध समस्याएँ। आइए अब पैसों की समस्या को सुलझाने में हम दोनों अवधारणाओं का प्रयोग एक साथ करते हैं। किशोर रोजंदारी पर काम करने वाला एक मजदूर है। वो सात दिनों में दो हज़ार चार सौ सत्तावन रुपए कमाता है। यदि वो बावन दिन काम करे तो कितने रुपए कमा लेगा? सबसे पहले हम किशोर की एक दिन की कमाई निकालते हैं। सात दिनों में किशोर की कमाई दो हज़ार चार सौ सत्तावन रुपए। एक दिन में किशोर की कमाई दो हज़ार चार सौ सत्तावन भाग सात है, यानी तीन सौ इक्यावन रुपए। अब हम उसकी बावन दिनों की कमाई निकालते हैं। बावन दिनों में किशोर की कमाई तीन सौ इक्यावन गुणे बावन, अठारह हज़ार दो सौ बावन रुपए। इस तरह किशोर बावन दिनों में अठारह हज़ार दो सौ बावन रुपए कमाएगा।
पेट्रोल से एक कार को भरने के 240 रुपए लगते हैं। बारह सौ रुपए के व्यय से कितने कारों को भरा जा सकता है? 240 रुपए खर्च करके पेट्रोल से भरी जा सकने वाली कारों की संख्या एक है। बारह सौ रुपए खर्च करके पेट्रोल से भरी जा सकने वाली कारों की संख्या बराबर बारह सौ भाग दो सौ चालीस बराबर पाँच है। बारह सौ रुपए खर्च करके पेट्रोल से पाँच कारें भरी जा सकती हैं। अब तक हमने हमें दिए गए प्रश्नों का उत्तर दिया है। आइए अब हम प्रश्न तैयार करते हैं। एक शब्दों की समस्या की इस शुरुआत को देखो। एक किलो केक का मूल्य पच्चीस रुपए है। अरुणा पाँच किलो केक खरीदती है। निम्न में से इसके लिए उपयुक्त प्रश्न कौन सा है? पाँच किलो का मूल्य कितना है? पाँच किलो के लिए कौन भुगतान करेगा? अरुणा पाँच किलो केक का कितना भुगतान करेगी? क्या पाँच किलो पर्याप्त होगा? विकल्प का और गा दी गई शब्द की समस्या के लिए उपयुक्त प्रश्न है। विकल्प खा और खा दी गई जानकारी के आधार पर सही उत्तर नहीं हो सकते, अतः वे उपयुक्त प्रश्न नहीं हैं। आओ खेलें। प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़िए और सही विकल्प पर क्लिक करके सही उत्तर का चयन कीजिए। हमने क्या चर्चा की? हम कई वस्तुओं के मूल्यों की गणना करने के लिए एक वस्तु के मूल्य से गुणा करते हैं। हम एक वस्तु के मूल्य की गणना करने के लिए कई वस्तुओं के मूल्य से भाग देते हैं। कुछ वस्तुओं के मूल्य से कई वस्तुओं के मूल्य को निकालने के लिए हम पहले भाग देते हैं, फिर गुणा कर देते हैं।